दोस्तों, अगर आपके पास Poco M2 Pro phone है और उसमें ऑटो रीस्टार्ट की प्रॉब्लम आ रही है, अगर आप कहीं पे कॉल पे बात कर रहे हैं या फिर आप अपना फ़ोन ही चला रहे हैं सिंपली और वो ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ हो जाता है या फिर ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट हो जाता है, तो आप इसको कैसे फिक्स करेंगे आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सिंपली पहले हम आपको दिखा देते हैं सेटिंग में जाके। तो यहाँ पे आप सिंपली देख सकते हैं device name Poco M2 Pro और यहाँ पे M I U I version for Poco. तो ये poco m2 Pro है और इसकी ऑटो रिस्टार्ट प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करने के लिए सिंपली जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। और फ़ोन की सेटिंग्स में जब आप जाएंगे तो सिंपली आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको ऊपर दिखेगा अबाउट फ़ोन का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको simply M I U I version पे क्लिक करना है। जब आप M I U I version पे क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे दिखा रहा है नो अपडेट्स अवेलेबल, ठीक है। हमने चेक अपडेट किया, नो अपडेट्स अवेलेबल, ठीक है। अगर आपके में अपडेट है तो, तो आपको इंस्टॉल कर ही लेना है अपडेट, ठीक है। अगर आपके में नहीं है तो आपको सिंपली साइड में यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और जब आप थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड लेटेस्ट पैकेज का, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये जो है आपका लेटेस्ट पैकेज जो है डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ पे आपको सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। इंस्टॉल आपको जो प्रोसेस होता है आपको पता होगा, आप इंस्टॉल कर लीजिए, वो आपका फ़ोन रिबूट होगा और उसके बाद ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। मेरे में भी ये प्रॉब्लम आ रही थी, मैंने यहाँ से क्या है जो लेटेस्ट पैकेज है उसको दोबारा री इंस्टॉल किया, मतलब इसी पे क्लिक करके डाउनलोड लेटेस्ट पैकेज, और अब ये जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है। तो I hope कि आपकी भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।